जल्दी आजा ना, पागल हो गई है क्या, अरी क्या हुआ सब बढ़ी है भावी, और आप जल्दी आजा ना, कोशिश करूँगी भावी घर का तो हार होती ही आजाओंगी ठीक है भावी, बावी आप खर्चा बहुत कर देते हो अरे दिदी ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, और आप बना उन सब की चिंता मत करो और ये बेन बेटी को देने से ना कुछ गोनी होता और बड़े गुडों ने कहा है ना बेन बेटी को जितना दो ना धर्म उतनी बरक्कत होती है ठीक है? ठीक है भावी हाँ ठीक है दिदी जल्दी आने के कोशिश करना है आच्छा भावी नमस्ते आच्छा दिदी नमस्ते यहलो ममीजे आपकी चाय लावीट खोड़ खोश रहो तो ने लेका है अपने चाय नहीं ममीजे मैं बाद मैं पेलूंगी अभी थोड़ा सा काम है काम करके फिर पीलूंगी मैं ठीक है आप पीलो चाये और तो का काम कभी खतम हुआ है बेटा सारी उमर खतम नहीं होता आजा बैठ जा तू भी पीले चाये ठीक है उम्मी बेटा गुंजन से हुई तेरी बात ममी मेरे दीदी से बात हो गई थी वो कह रहे थी कि मैं अपने घर का त्योहार करके बारा साड़े बारा बज़े तक आ जाओंगी ठीक है बेटा ममी खाने में क्या बनो? अरे बेटा जो मर जी बना ले ये तो तुम लोगों का त्योहार है पनीर की सबजी बना ले तो उनको बहुत पसंद है अच्छा सुन तू किस टाइम जाएगी अपने घर? मैं तो नहीं चाहूंगी न ममी अब देदी यहां पर आएगी और फिर मैं वहां चली जाओं घर अच्छा नहीं लगेगा ऐसे तो पागल हो गई है क्या? तू अपना त्योहार नहीं करेगी? अरे तुरह भाई और तुरह ममी पापा भी तो तुरह घर पे इंदिजार देख रहे होंगे? अरे नहीं ममी मैं ऐसा करती हूँ मैं भाईया को बुला लेती हूँ यहां पर ऐसे कैसे हो जाएगा? चल तू भी तैयारी कर ले ठीक है ममी मैं चली जाओंगी और सुन अपने भाई के ना पसंद की मिठाई ले जाना अच्छा ममी मैं जा रही हूँ मुझे थोड़ा सा काम है जाओ बेटा खोब खश रहो बेटा और मैं भगवान से प्रादना करती हूँ कि तेरे जैसी बहुत सब को दे अरे क्या हुआ? सपना हाँ सपना ही तो लगता है हे भगवान कास ये सपना सच हो जाए कास हर नंद अपनी भावी को और हर भावी अपनी नंद का ऐसे ही सम्मान करे कास कास हर सास अपनी बहु को और हर भावी अपनी सास को प्यार करे अरे बहु कहां मर गई? आई मम्मी जी हाई फ्रेंड्स आपको क्या लगता है? क्या प्रिया का ये सपना सच हो पाएगा? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में हाँ या ना में जरूर लिखे उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने सभी दोस्तों और रिस्तेदारों के साथ शेयर जरूर करें धन्यवाद